हेलो दोस्तों, सभी भाइयों को राम राम। दोस्तों, आप देख रहे हो कांग्रेस सरकार से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी भाइयों को पता है कि विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस और बीजेपी के बीच में काफ़ी असमंजस चल रही है। ऐसे में बीजेपी अपनी तैयारियों में जुटी हुई है, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस में सचिन पायलट ने अपना पूरा दमखम और ज़ोर शोर लगा रखा है। दोस्तों, बताया जा रहा है कि सचिन पायलट ने अपनी तैयारियों और रुतबे के अनुसार सबकी खाट खड़ी कर दी है और ऐसे में बताया जा रहा है कि फिर से कांग्रेस की सरकार ही राजस्थान के अंदर रिपीट मारेगी और अगर कांग्रेस सरकार राजस्थान के अंदर रिपीट मारती है तो सीएम सिर्फ़ और सिर्फ़ सचिन पायलट बनेंगे। जी हाँ दोस्तों, इस बात को लेकर आप सभी भाइयों को पता है कि सचिन पायलट का साथ छोड़ने वाले अशोक चांदना और इंदिरा मीणा सब सचिन पायलट के फेवर में है। बताया जा रहा है कि सचिन पायलट को जैसे ही टिकट का मेन सदस्य चुना गया, उसके बाद तो सबकी हवा निकल गई। दोस्तों, सचिन पायलट ने फिर से एक बार कांग्रेस के अंदर जान भर दी है और देखते हैं आखिरकार सचिन पायलट कांग्रेस सरकार को लेकर आते हैं या नहीं। और अगर कांग्रेस सरकार आती है तो कांग्रेस सरकार सचिन पायलट को सीएम बना पाती है या नहीं, Ashok Gehlot अपनी कुर्सी छोड़ेंगे या नहीं, सारी बातों का जल्दी हल निकलने वाला है। सो प्लीज़ दोस्तों, जितने भी सचिन पायलट के चाहने वाले हैं वो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। दोस्तों, आप सबको बता दूं, जैसा कि हनुमान बेनीवाल ने कहा था कि सचिन पायलट दोनों तरफ़ रहते हैं, तो हनुमान बेनीवाल को भी करारा जवाब दिया है सचिन पायलट ने। जी हाँ दोस्तों, हनुमान बेनीवाल ने अभी दो तीन महीने पहले सचिन पायलट को सपोर्ट भी किया था, खुद की गठबंधन सरकार बनाने के लिए प्रस्ताव भी रखा था, लेकिन इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया सचिन पायलट ने। और फिर से एक बार कांग्रेस सरकार के मैन निर्वाचित सदस्य के रूप में काम कर रहे सचिन पायलट ने पूरी कांग्रेस सरकार में जान भर दी है। सो प्लीज़ अपनी राय कमेंट बॉक्स में देना और वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना।